देखिए जो मैं आपको बताने जा रहे हैं उसको बिल्कुल कान लगाकर ध्यान सी सुनिएगा क्यूंकि कुछ नए आने वाला है वैक्सीन की फैमिली में एक नए वैक्सीन की एंट्री होने वाली है अभी तक कोरोना से लड़ने के लिए देश में तीन वैक्सीन लगाए जा रहे हैं पहली को वैक्सीन, दूसरी कोविशील्ड और तीसरी स्पुतनिक वी लेकिन अब बहुत जल्द चौथी वैक्सीन भी आने वाली है जिसका नाम है जाइकॉफ दी जाइकॉफ दी के इमर्जनसी यूज के लिए जाइडस कैडिला इसी हफ़ते सेंट्रल ड्रग्स रेग्यूलेटर को अपलाई कर सकती है ये देश की पहली डीने प्लाजमिट वैक्सीन होगी मतलब ये वैक्सीन हमारे शरीर में इम्म्यूनिटी बढ़ाने के लिए जेनेटिक मटीरिल्स का इस्तिमाल करेगी हमारे शरीर में तगड़ा इम्यून रिस्पॉंस बनाने का काम करेगी साथ में वाइरस को शरीर में फैलने से रोकने में मदद करेगी तो ये तो हो गई इस plasmid DNA की बाद, अब आपको इससे जुड़ी एक और मज़िदार बाद बताते हैं ये एक दो नहीं, बलकि तीन डोज वाली वैक्सीन है, इससे बॉड़ी में ज्यादा समय तक immunity बनी रहेगी, जाइकवदी के हर डोज में 4-4 हफते का gap होना जरूरी है जेट इंग्जेक्टर से लगाए जाएगी, जो स्किन के अंदर पुष्ट की जाएगी, इसको भरने का तरीका, लगाने का तरीका, यहाँ तक की डिस्पोस करने का तरीका भी सबसे अलग है एक और बात, जो इसे सबसे अलग बनाती है वो यह कि इस वैक्सीन को cold storage की जरूरत नहीं है मतलब जाइकवदी वैक्सीन को 2-8 degree temperature में store कर सकते हैं और यह 25 degree temperature में भी खराब नहीं होगी यह पहली ऐसी वैक्सीन है जिसका ट्रायल 12-18 साल की उम्रवाले बच्चों पर किया डारा है इसका एक मतलब यह भी हुआ कि अगर इसे approval मिलता है तो देश में 12-18 साल के बच्चों का vaccination भी आसानी से हो सकेगा रही बात वैक्सीन को approval मिलने की तो Zydus Cadillac के MD डॉक्टर शर्विल पटेल का कहना है कि जुलाई तक कमपनी वैक्सीन का production शुरू करने की पूरी तयारी में है हमारी तयारी एक साल में 24 करोड डोस बनाने की है समझे आप हर महीने 2 करोड डोस इसका मतलब साफ है कि कमपनी कुछ ऐसी ही तयारी में है कि अगर जुलाई एंड तक इस वैक्सीन को approval मिल जाता है तो बहुत जल्द ये बाजार में भी आ जाएगी ऐसे ही नॉलिज बढ़ाने वाली वीडियोस को देखने के लिए डाउनलोड कीजे दैनिक भासकर आप